पंजाब की जनता इस बार Congress को या Navjot Singh Sidhu को वोट क्यों दे?
हजूरे वाला, आज पंजाब में सबसे बड़ा मुद्दा अगर कोई है तो वो है विश्वास का, एक एजेंडे का। बेहाल पंजाब जो एक उल्टी राह पे चला, माफिया की राह पे चला, फाइनेंशियल इमरजेंसी पे की कगार पे खड़ा पंजाब, उसको उस राह से मोड़ के सीधी राह पे लाने का ये जो एजेंडा है, यही मुझे लगता है कि आम आदमी को भाता है। वो दो ही सवाल करता है कि 25-30 साल से डूबता हुआ पंजाब, बेहाल पंजाब किस तरह से खुशहाल होगा, कौन से एजेंडे से, कौन सी राह पे चल के होगा और इसे कौन करेगा। इन्हीं दो सवालों पे मुझे लगता है कि अगला चुनाव खड़ा है और यही दो निर्णय करेंगे। नीतिबद्ध, योजनाबद्ध तरीके से अगर कोई पार्टी पंजाब को ये कन्विंस कर दे कि पंजाब के ऊपर तीन लाख करोड़ का कर्जा है, करीब दो लाख करोड़ का सॉफ्ट लोन है, ये पांच छह करोड़ लाख का करोड़ का कर्जा जो है ये आम जनता दे रही है, ये मुझे नहीं लगता कि पंजाब सरकार दे रही है जो कि पहले धारणा थी, लेकिन आज वो माफिया राज खुल चुका है, आज भेद खुल चुके हैं, पर्दाफाश हो चुका है। और सबसे बड़ी जो चुनौती है किसी भी पार्टी की वो ये है कि विश्वसनीयता वो कैसे लाएं। साध्य की प्राप्ति परिणाम मात्र है, उसके असली कारण है साधन। वो किन साधनों से पंजाब की रेजरेक्शन की बात करें, यही मुझे लगता है कि सबसे बड़ा मुद्दा है।
ABP News आपको रखे आगे।